पापा को हार्ट अटैक आया।
हम्म।
ट्वेंटी फिफ्टीन अगस्त का ये केस है 2015 अगस्त में केस हुआ था तेईस अगस्त के दिन, ठीक है।
हाँ। हम्म।
और पापा को अक्टूबर एंड और नवंबर फ़र्स्ट वीक के आसपास उनको हार्ट अटैक आया था।
हम्म,
क्योंकि हमारा हमारा कभी कोई मैटर पुलिस स्टेशन तक नहीं गया।
बिल्कुल।
और अब ये मीडिया के और कोर्ट में जाना काफ़ी बड़ी बात हो जाती है।
बहुत बड़ी बात होती है।
तभी तो लड़कियों को इतनी छूट है। आज एक लड़की सौ नंबर पे फ़ोन करके बोल देना ये लड़का छेड़ रहा है। पुलिस सीधा कॉलर से पकड़ के ले जाएगी और कुछ नहीं होगा।
दूसरी साइड के स्टोरी का कोई लेना देना नहीं।
हाँ कोई मतलब नहीं है। और लड़के ने जहाँ पे दो दिन लॉकअप में काट लिया उसकी इमेज तो खराब हो गई। मैं कहता हूँ हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट लड़के लॉयल होंगे, टेन परसेंट नहीं होंगे।
बिल्कुल नहीं होगा।
बट टेन परसेंट लड़कियाँ लॉयल होती है, नाइन्टी परसेंट नहीं होती। इनको आगे चल के कोई भी अपॉर्चुनिटी दूसरी दिखती है ना, ये पलटी खा जाती है।
हम्म। अ मोलेस्टर, dilli ka darinda और मनचला। तो आज की जो हमारी कहानी है वो एक ऐसे इंसान की है, ऐसे शख्स की है जिनको ये इतने सारे टैग्स मिले मीडिया के थ्रू, लोगों के थ्रू। तो आज हम आपका स्वागत करते हैं हमारे द स्पॉटलाइट के सेकेंड एपिसोड में, और सर का मैं स्वागत करता हूं, sarvjeet singh bedi का। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे show.
Thank thank you so much,
sir, uh, sir के साथ में जो वाकया हुआ है वो आ, बहुत कह सकते हैं कि ये बहुत आम बात होगी आजकल लड़कों के साथ में। और आज के इस शो में हम यही जो केसेस हैं और यही जो कहानियां हैं जो हो रही हैं आजकल, बहुत ज़्यादा ही ये घटनाएं हो रही हैं, तो इसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे, इनकी लाइफ के बारे में डिस्कस करेंगे कि ये स्टोरी कहाँ से स्टार्ट हुई और इसका अंत कहाँ पे हुआ। तो सर पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में, first of all.
thank you so much.
और मैं आपके उस केस की बात करना चाहता हूँ जिसने आपकी ज़िंदगी को पूरा पलट दिया और जिसकी वजह से आपको बहुत सारे टैग्स मिले और जिसकी वजह से कह सकते हैं एक तरह से स्टार्टिंग में आपको बहुत ज़्यादा मेंटल हेल्थ और बहुत ज़्यादा चीज़ों का सामना करना पड़ा।
हम्म
तो मैं उस आ, केस के बारे में जानना चाहूँगा कि पहले इस चीज़ की शुरुआत कहाँ से हुई और ये जब हुआ तो उस समय आपका मेंटल हेल्थ और आपको जो सोसाइटीज़ के थ्रू और जो मीडिया के थ्रू जो आपको इतना एलिगेशन आपके ऊपर लगाया गया, तो उस टाइम आपका कैसा था ये और कैसी थी स्टोरी आपकी?
जी। देखो केस तो जैसे आपने अगर थोड़ा बहुत रिसर्च भी अगर किया होगा तो आपको केस तो पता ही होगा कि एक लड़की ने फॉल्स एलिगेशन लगा दी है रेड रेड लाइट जंक्शन के ऊपर।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो उसके बाद कुछ पता तो था नहीं कि भाई वो केस बढ़ के कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है।
हम्म।
चलो केस अगर पुलिस स्टेशन में गया फिर मीडिया में गया तो माइंडसेट ऐसा था कि मुझे पता था कि मैंने कुछ गलत किया नहीं, मेरे अपनों को पता था, मेरे जो नेबर्स हैं उनको पता था, क्योंकि सबने मीडिया में देख लिया था।
बिल्कुल।
एंड मैं पला बड़ा ही इस जगह पे हूँ तो कोई डाउट करने का रीज़न लोगों का मिलता नहीं।
बिल्कुल।
तो आस पड़ोस जो मेरा था, नेबर्स था, उनकी वजह से तो मैं थोड़ा स्ट्रॉन्ग रहा। बट जो काफ़ी दूर के मेरे दोस्त थे, जो काफ़ी दूर रहते हैं, तो वो मुझसे ऐसे पूछते थे कि यार ये तूने किया है क्या?
हम्म।
जहाँ पे क्या लग जाता है ना, डाउट क्रिएट हो जाता है।
हम्म।
तो फिर मैं <laughs> मेरे अंदर से आवाज़ ये निकलती थी कि थोड़ा आने वाला टाइम है ना जो, वो तुम्हें बताएगा कि मैंने किया या नहीं किया। और जिन लोगों ने डाउट किया आज के लाइफ में टाइम में ना, मेरी लाइफ में वो लोग हैं भी नहीं।
बिल्कुल।
और जो आप सही हो, जैसे मुझे पता था कि मैं सही हूँ, मैंने कुछ नहीं किया तो मैं फेस कर लूंगा, क्योंकि डरता वो है जिसने गलत किया होता है।
बिल्कुल।
और वही चीज़ लड़की के साथ हुआ, क्योंकि लड़की ने एक भी डेट उसने अटेंड ही नहीं की कोर्ट की।
अच्छा।
ये तो आपने पूरा रिसर्च किया होगा जैसे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो यस, जो सही है वो स्टैंड लेगा ही लेगा।
तो इसमें आपको क्या लगता है कि मीडिया का कितना रोल रहा आपको ऐसे दिखाने में और इस केस को इतना आगे खींचने में, जो कि मुझे लगता नहीं कि इतना बड़ा ये केस था जिसको इतना ज़्यादा बनाया गया, और social media का कितना रोल रहा है इस मामले में?
देखो मीडिया क्या है ना, वो पहले वन साइडेड स्टोरी सुन लेती है, फिर उसके फेस उसमें मतलब उसके फेवर में आकर ना अपना डिसीजन दे देती है।
हम्म। बिल्कुल।
अदर साइड क्या है वो मैं, अदर साइड मेरी स्टोरी तो सुनी नहीं।
हम्म।
जब मेरी स्टोरी सुनी तो फिर मीडिया की टैगलाइन क्या थी, केस में आया सस्पेंस, ट्विस्ट आया।
हम्म।
अरे तो बेवकूफ के बच्चा तुम पहले सुन लो ना, ठीक है, तुम पहले ही सुन लो ना, है भी तो वो भी इंसान ही।
मसाला बनाया गया। हम्म।
आजकल जितनी भी दुनिया में काम हो रहे हैं सारे इंसान ही कर रहे हैं, तो जितना इंसान का माइंड जाएगा वो उतना ही उस स्टोरी को मोल्ड करेगा।
बिल्कुल।
तो तुम पहले एक की सुन रहे हो फिर दूसरे के पास आ रहे हो, तुम एक ही चैनल पर दोनों को इकट्ठे लेके आओ, बातचीत करो, लोगों को खुद जज करने दो।
हम्म।
और पहली बात तो ये, लोग जज करने वाले होते ही कौन है?
बिल्कुल। हम्म।
लड़की ने केस किया, फॉल्स केस था, कोर्ट में जाएगा मैटर, लीगल टर्म्स में जब आ गया तो लोगों को पीछे हट जाना चाहिए, मीडिया हो जाए लोगों, वो फिर भी घुसते हैं बीच में मजे लेने के लिए, फिर बेइज्जती अपनी कराते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो मीडिया यही है, जो मेरा नाम, मेरा निकनेम हनी है और मीडिया हाउस वाले सनी बताते हैं।
बिल्कुल, ये बात तो हम्म। हम्म।
जब तुम मेरा रियल नेम पता नहीं कर पा रहे कि मेरा निकनेम है क्या, तो तुम स्टोरी दिखाओगे क्या?
हनी की जगह सनी लगा दिया।
सनी दिखा दिया,
उनका सही नाम भी आपका मतलब प्रोनाउंस नहीं किया गया उसमें।
प्रोनाउंस नहीं किया गया।
तो इसमें अ, अ, जैसे कि केस जो हुआ था, फॉल्स एलिगेशन लगे थे आपके, और आई थिंक ये छेड़छाड़ का ही मामला था।
जी। हम्म। हम्म।
तो अ, इस केस में अ, जैसे आपने भी डिसाइड किया था कि आपको भी जाना है, आप जाके अ, केस करना चाहते हो, तो आई थिंक जो social media में जो पोस्ट डली थी उसका ही बैकफायर हुआ कि वो लोग पहले जाके उन्होंने केस किया और तभी इतनी भीड़।
जी। हम्म। लड़की ने पहले ही कंप्लेन कर दी थी, और लड़की बिलोंग कहाँ से करती थी?
अच्छा।
आम आदमी पार्टी से, क्योंकि उसकी मदर भी उसी पार्टी में थी, फिर बेटी भी उसी पार्टी में थी।
ओके। हम्म हम्म।
और जो वहाँ का लोकल एमएलए है ना, Tilak nagar का, वो उनके नोन में आता है या काफ़ी अच्छे क्लोज रिलेशन में आता है, तो उसका भी सपोर्ट था।
हम्म।
तो फिर बात तो उठनी है, और जब Delhi में है ही आम आदमी पार्टी तो सारे तो इकट्ठे होंगे ही होंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अब ये नहीं पता था कि चीज़ें उनकी उल्टी पड़ जाएंगी, क्योंकि झूठ छुपता नहीं है जितनी मर्जी आप कोशिश कर लो।
बिल्कुल। हाँ।
तो टीम से उनकी मम्मी भी निकली, लड़की भी निकली, इवन जो वहाँ के एमएलए थे उस टाइम जरनैल सिंह, उनसे मेरी बात भी हुई थी ना, तो उन उनसे बात तो हुई थी हुई थी मेरी, उनकी टीम से भी बात हुई थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो टीम के ही अंदर के लोगों ने मुझे बताया कि जरनैल सिंह ने परमिशन भी नहीं दी थी उनको कि वहाँ पे ट्रैफिक मैनेजमेंट का काम करे।
अच्छा। हाँ, जब आप लोग क्या कहते हैं स्टार्टिंग में गए पुलिस स्टेशन करने के लिए।
हाँ, मेन जब उसने मेरी बाइक रोकी ना जहाँ पे, जब वो ट्रैफिक कंट्रोल कर रहे थे, वो भी कॉप्स के होते हुए, जो ट्रैफिक कंट्रोल करते हैं उनके होते हुए
हाँ। हाँ। अच्छा, मतलब उनको अपनी पर्सनालिटी दिखानी थी कि हम इस पार्ट
अपने, हाँ कि भाई तू कुछ नहीं कर सकता, हम करते हैं, देख क्या होता है, ठीक है।
हम करते हैं।
और जरनैल सिंह ने परमिशन भी नहीं दी थी उनको कि तुम जाके करो विदाउट एनी परमिशन, वो भी एमएलए की अगेंस्ट में जाके तुम कर रहे हो वॉलंटियर।
हम्म। हम्म।
जो, जो सबसे पहले तो एमएलए की ही बेइज्जती है इसमें कि भाई मेरे मना करने के बाद मेरे बच्चे ही जा रहे हैं।
सही बात। बिल्कुल।
तो ये चीज़ तो वैसे भी एक्सेप्ट नहीं हो सकती ना चीज़।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो अ, जैसे कि अ, केस हुआ और केस के साथ साथ बहुत लोगों के आपको फ़ोन भी आए, बहुत सारा मीडिया प्रेशर तो था ही, social media प्रेशर हुआ, उसके साथ साथ आपके जो रिलेटिव्स रहे, फ्रेंड्स रहे, तो उस साइड की क्या स्टोरी रही आपके साथ?
हम्म। यस। हम्म बिल्कुल। हम्म। जो social media पे लोगों ने मैसेज किए ना कि तेरे को ज़्यादा आग लगी हुई है, तेरे को ज़्यादा लड़कियां छेड़नी है, मतलब बड़े गंदे गंदे उन्होंने रिमार्क्स वगैरह दिए, कमेंट्स वगैरह किए।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म।
और फैमिली का अगर देखा जाए तो जो मेरे आसपास है, मैंने बताया पड़ोसियों के बारे में, वो तो साथ ही थे।
बिल्कुल।
जो थोड़े दूर के मेरे रिश्तेदार थे ना, उन्होंने तो पहचानने से मना कर दिया कि भाई पुलिस वाले मेरी जब सर्चिंग कर रहे थे तो वो मेरे एक रिलेटिव के घर पे गए, तो उन्होंने बोला <laughs> मेरी तो कोई बहन ही नहीं है, मेरा तो कोई भतीजा ही नहीं है सरबजीत के नाम का।
अच्छा। हम्म। हम्म।
मतलब उन्होंने बिल्कुल छोड़ ही दिया। फिर जब मेरी स्टोरी सामने आई मीडिया के सामने, तब वो रिश्तेदार मेरे घर में थे कि हमारा बेटा ऐसा नहीं था, हमें पता था हमारा बेटा है।
कि अच्छा अब हमको
तो <laughs> ये चीज़ ना देख रहे हो पासा कैसे पलटता है, ये होता है माइंडसेट।
बिल्कुल। हम्म।
आप एक का सुन के आप अपना प्रोस्पेक्टिव वो बना लेते हो ना, फिर दूसरे के जब सामने आती है तो आपका चेंज हो जाता है प्रोस्पेक्टिव।
हम्म।
वो हमारा लोगों का माइंडसेट ही गलत है, जो एक ही पल में आप बिलीव कर लेते हो, एक ही पल में पलट जाते हो। और दुनिया ऐसे ही खराब हो रही है।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो ये अ, <clears throat> जैसे जो ये केस था, ड्यूरिंग केस चार साल तक ये चला, साढ़े चार साल तक चला।
हम्म। साढ़े चार साल, यस। हम्म।
तो ये साढ़े चार साल का जो टाइम पीरियड था और जो इस चीज़ की स्टार्टिंग हुई, तो ये आपको कैसे इम्पैक्ट किया और आपने इतना जो पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आप बढ़े, तो इसका क्या रीज़न था?
हम्म। देखो इसको ना मैं एज अ ड्यूटी लेके चलता था, ऑनेस्टली मैं बताऊं कि भाई कोर्ट की डेट है, जाना है, वहां पे देखते हैं क्या होगा, फिर वापस आना है।
हम्म। हम्म।
तो इसी इसी सोच के साथ मैं गया हूँ और मैं वापस आया हूँ।
टेंशन मुझे कब हुई है कि सर जब मेरे पेरेंट्स की तबीयत हेल्थ को हेल्थ खराब हुई, पापा को हार्ट अटैक आया ट्वेंटी फिफ्टीन अगस्त का ये केस है 2015 अगस्त में केस हुआ था 23 अगस्त के दिन, ठीक है।
हम्म। हाँ। हम्म।
और पापा को अक्टूबर एंड और नवंबर फ़र्स्ट वीक के आसपास उनको हार्ट अटैक आया था, क्योंकि हमारा हमारा कभी कोई मैटर पुलिस स्टेशन तक नहीं गया।
ओके। बिल्कुल।
और अब ये मीडिया के और कोर्ट में जाना काफ़ी बड़ी बात हो जाती है, और जिनकी एज बढ़ रही है ना उनके लिए वैसे भी होती होती है।
बहुत बड़ी बात होती है। बिल्कुल।
हम तो जवान, हम तो देख लेते हैं।
बिल्कुल।
तो उनको हार्ट अटैक आया, दो स्टंट डले उनके बाद, मतलब वो भी एक अर्निंग का सोर्स था उनके पास, मेरे पास तो था ही, और केस के टाइम मेरा चला गया था, और जब हार्ट अटैक आया तो पापा का चला गया, अब पैसे नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद मम्मी की भी फिर थोड़ा डिप्रेशन शुरू हो गया, तो उनकी आज तक दोनों की मेडिसिन चल रही है 2015 से लेके आज 2024 तक, ठीक है।
अच्छा। हम्म।
बस इस चीज़ में थोड़ा सा ना मेरे को होता था कि भाई अब मेरे को भी कुछ हाथ पैर मारने हैं, और जहाँ पे मैं कंपनी में था उन्होंने रीज्वाइनिंग के लिए मुझे बुला लिया था, बट वहाँ पे लेबर्स की मेंटेलिटी क्या थी कि वो मुझे पाजी बोलते थे कि अरे पाजी वो लड़की आपको ना पसंद करती होगी, ठीक है, तो उसको घुमा लाते, उसको इधर उधर ले जाते।
हम्म। अच्छा। हाँ। अच्छा। हाँ।
अब एक दिन सुन लिया, दो दिन सुन लिया, अब डेली डेली सेम टॉपिक निकले तो आपका माइंड ना लगता नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
फिर मैंने वहाँ से रिजाइन दे दिया, मैंने छोड़ दी कंपनी, छः सात महीने काम और मैंने किया, छोड़ दी।
अच्छा। हम्म हम्म।
बट वो मेरी गलती थी क्योंकि I was earning good amount from there, ठीक है। वो छोड़ने के बाद मैंने कहीं और जन एक ना नोएडा में कंपनी है जनपैक I guess, वहाँ पे मैं इंटरव्यू के लिए गया।
हाँ।
तो वहाँ पे ना काफ़ी लोग बल्क में बच्चे बैठे हुए थे, बल्क में, ठीक है, इतना क्राउड था।
बिल्कुल।
तो लेडी ने रिज्यूमे पे मेरा नाम देखा जो एचआर बैठी थी, Sarvjeet Singh Bedi.
Sarvjeet Singh Bedi.
तो उसने पहले देख के ना स्माइल करा, फिर उसने मोबाइल उठा के ना ऐसे करके कुछ टाइप करा, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
तो उसने फिर स्माइल दी, कहती हम आपको ना हायर कर लेंगे बट आपको ना हम ना छः हज़ार दे सकते हैं।
हम्म। हम्म। <laughs>
मैंने कहा मैम, मैंने कहा मैम मेरे पास ना बुलेट बाइक है और अगर मैं बुलेट से आना जाना करूँगा ना दस हज़ार का पेट्रोल मेरा लग जाएगा।
हाँ। उसका <laughs> चार हजार एक्स्ट्रा जेब से जाएगा।
<laughs> तो मैंने कहा मैं कहा थैंक यू सो मच, आपने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी, बट मुझे नहीं करना।
हम्म। हम्म।
ये बोल के आ गया मैं। उसके बाद मैं किसी अदर कंपनी में लगा एटीन थाउजेंड में, और वहाँ भी ये था कि जब कोर्ट की डेट आती थी तो मुझे छुट्टी के लिए अप्लाई करना पड़ता था।
हम्म। बिल्कुल।
तो एक डेट आई मेरी फ्राइडे के दिन, तो मैंने अप्लाई कर दिया, तो मैम ने अलाउ कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब मैं कोर्ट में गया तो वहाँ पे ना लिस्ट लगी होती है, वहाँ पे ना मेरा नाम काट के ना वहाँ पे लिखा हुआ था मंडे को आना है, ठीक है।
हाँ। <laughs>
मैंने कहा फिर से अप्लाई करना पड़ेगा।
हाँ।
फिर मैंने कॉल किया, मैंने कहा मैम मुझे ना मंडे की छुट्टी चाहिए, मेरी डेट ना दो दिन बाद की हो गई है, क्योंकि सैटरडे संडे आई छुट्टी थी कोर्ट की, तो मंडे को हो गया था।
हम्म। हाँ। हाँ।
कहती तुमने एक काम करो मंडे को छुट्टी ले लो, और जब तुम्हारा मैटर सोल्व हो जाए ना तब तुम कहीं और ट्राई कर लेना।
हम्म।
<laughs> तो उसने मीठा मीठा बोल के मुझे निकाल दिया।
अच्छा।
उसके बाद तीन चार महीने में फ्री रहा।
हम्म।
फिर मैंने एक एक मैट्रीमोनी ऑफ़िस है ऑफलाइन, वहाँ पे मैंने जॉब के लिए अप्लाई किया और वो ओनर मुझे जानते थे केस की वजह से ही, क्योंकि वो भी मीडिया हाउस में कहीं काम करते हैं, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल।
तो उसके बाद उन्होंने मुझे ऑफ़र किया बारह हज़ार, तो मैंने कहा चल ठीक है, घर में वेला बैठने से अच्छा है कि बारह हज़ार आएगा।
ना से अच्छा है। आ,
फिर मैंने वहाँ पे काम किया, मैंने आठ महीने वहाँ पे काम किया, हर किसी को फ़ोन करता था, are you looking for alliance someone, ऐसा करके मैंने बड़ा फ़ोन किए। फिर मुझे लगता था कि यार ये काम मेरे बस का नहीं है, क्योंकि मैं मेरा डिप्लोमा किसी और चीज़ का है।
हम्म। बिल्कुल।
फिर मैंने as a graphic designer Rani Bagh में पीतमपुरा के पास वहाँ पे जॉब के लिए अप्लाई करा, तो वहाँ पे टेन थाउज़ेंड में मैं लगा।
हम्म हम्म। ये ड्यूरिंग केसेस था ये जो केस
ड्यूरिंग केसेस मैंने इतने जंप की
हम्म।
केस के बाद ही। तो उसके बाद मैंने लॉन्ग पीरियड तक वहाँ पे काम किया, दो साल।
हम्म।
अब मैं किसी और प्रोफेशन में हूँ,
बिल्कुल आप टैरो कार्ड रीडर हैं।
अब मैं टैरो कार्ड रीडर हूँ।
बिल्कुल। तो आ, ये जितना स्ट्रगल आपका ड्यूरिंग रहा तो आ, ऐसा मतलब कभी आपके साथ हुआ कि जैसे आप ऑफिस ऑफिस गए और आपको आपकी ये जो फेम है आपका मतलब ये जितना वो चला तो उसको देख के किसी ने जॉब ऑफर किया हो कि हाँ सर आ जाओ हमारे पास में आ जाओ या उसका कोई फायदा उठाने की कोशिश की गई कहीं?
हम्म। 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 नहीं नहीं ऐसा नहीं, ऐसा तो कभी हुआ नहीं, बट मैंने ही कभी ऐसा फायदा उठा, मैंने कभी अपनी आइडेंटिटी किसी को शो नहीं करी कि हु एम आई, कि भाई मेरा ये केस है, वो आप मुझे जानते होंगे, मैंने कभी शो नहीं करा।
हम्म।
मैं नॉर्मल लोगों की तरह बाहर सब्जी लेने में चले जाता हूँ, मैं कहीं भी चले जाता हूँ, ठीक है, लोग पहचानते हैं, दूर से हाई हेलो ऐसे कर लेंगे तो कर लेंगे, मैं किसी के पास जाता नहीं।
हम्म। हम्म। क्योंकि उस टाइम पे तो जो आपका आई थिंक जो इमेज बनी हुई थी वो उसी हाँ।
वो डाइसी थी अभी लोगों की नज़रों में ना डाइसी थी कि हाँ सही है या नहीं, क्योंकि जो मेरे ऑफिस में मेरे फ्रेंड बने थे वो खुद मुझे कहते थे हाँ भाई मनचले, <laughs> हाँ भाई मनचले, हाँ भाई dillikadarinda, वो मतलब ऐसे मजे लेते थे मेरे साथ।
हाँ। हम्म। हाँ।
बट दोस्त थे, मैं कुछ कहता नहीं था, और अगर कोई बाहर का होता तो मैं कह भी देता कुछ।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये ना सिनेरियो मेरा बना रहा वहाँ पे।
हम्म।
और जब कोर्ट में जाता था मैं तो लोग बातें करते थे, मुझे पता ही चलता था मुझे देख के बात कर रहे हैं, क्योंकि जब कोई आपकी तरफ फेस टर्न करके बात करता है ना तो आप श्योर हो जाते हो कि आपकी बात ही हो रही है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और जब आप कानों से सुन लो ना ये वही लड़का tilak nagar केस वाला, तो आप वैसे भी थप्पा लग जाता है कि हाँ यही चीज़ हो रही है।
तो ये जो आ, वही मुझे पूछना था कि ये जो पॉजिटिव एटीट्यूड था आपका कि इतना आ, होने के बाद भी और इतने एलिगेशन और इतने ज़्यादा सोसाइटी का प्रेशर होने के बाद भी जो आपने इतनी अपनी हिम्मत नहीं खोई, नहीं तो लोग बहुत चीज़ें कर क्रॉस कर जाते हैं कि उनके दिमाग में या तो डिप्रेशन में चले गए या तो किसी ऐसी चीज़ में चले गए, तो आपने कैसे मेंटेन रखा ये चीज़?
हम्म। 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 नहीं बात क्या है ना, लोग तो गलत बोलेंगे ही बोलेंगे, आप कहीं भी चले जाओ, आप अपनी सिस्टर के साथ अगर बाइक पे जाओगे ना, लोगों की सोच क्या होगी, बंदी के साथ घूम रहा है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये लोगों की सोच है।
बिल्कुल।
आप लोगों की बात को दिल पे लोगे तो आप मरोगे।
हम्म।
लोगों की बात को दिमाग में लेके चलोगे ना तो आप आगे बढ़ोगे।
बिल्कुल।
अब डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आपने दिल पे लेना है या दिमाग पे लेना है। और मेरा माइंड स्ट्रॉन्ग है, मैं दिल, मैं दिमाग पे लेता हूँ, दिल पे लेता ही नहीं मैं।
बिल्कुल।
तो उसी एटीट्यूड के साथ मैं आगे बढ़ा फिर आगे और क्या करना है।
अ, अब मेरा क्वेश्चन आपसे जो है वो वुमेन सेल्स को लेके।
हम्म।
अ, ऐसी संस्था जो लड़कियों को बहुत प्रोटेक्ट करती है और उनके हक के लिए लड़ती है और ऐसा लड़कों के लिए तो नहीं बना।
बिल्कुल।
तो वुमेन सेल का क्या थिंकिंग प्रोसेस है और आपको उनके थ्रू क्या मतलब फेस करा आपने वुमेन सेल्स?
देखो लड़कों के लिए तो सेफ जोन कहीं बना ही नहीं है, पहली बात तो देखा जाए, ठीक है।
हम्म हम्म।
और जो वुमेन सेल की बात आती है ना तो वहाँ पे पुलिस भी जुड़ती है, और पुलिस की इमेज लोगों के माइंड में बनी ही गलत हुई है कि पुलिस ऐसा ही करती है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और जो पुलिस विभाग में है, डिपार्टमेंट में है, उनको पता है कि हमारी इमेज खराब ही है तो वो खराब ही काम करते हैं, साफ सी बात है, उनको फर्क नहीं पड़ता।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब पुलिस की बात कोर्ट में वैल्यू रखती ही नहीं है, को, पुलिस की कोई भी स्टेटमेंट, पुलिस का कोई भी एक्शन कोर्ट में मैटर नहीं करता।
बिल्कुल।
कोर्ट में मैटर करता है जज के सामने आप क्या बोल रहे हो, जज के सामने क्या एविडेंस पेश कर रहे हो।
हम्म।
तो पुलिस की तो इज्जत कोर्ट में भी नहीं है अगर देखी जाए।
ना के बराबर। हम्म।
और रही बात वुमेन सेल की, वुमेन सेल का जो भी अध्यक्ष है, ठीक है, या उस टाइम में अगर स्वाति मालीवाल थे या आज के टाइम में कौन है, स्टिल वो है या नहीं है, तो वो भी लोग क्या करते हैं, सेम माइंड है उनका, एक ही इंसान ही है ना।
हम्म। हम्म।
तो अगर एक लड़की जाएगी कंप्लेंट करने, ठीक है, तो तो कंप्लेंट सीधा कोर्ट में जाएगी, उसके पास आएगी, एक्शन लेंगे, कोर्ट में जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लड़का जाएगा तो वो सुलह कराने के लिए लड़की को बुला लेंगे, जो कि बायस हो जाता है।
अच्छा। बिल्कुल।
जब लड़का जा रहा है तो तुम सेम एक्शन लड़की के अगेंस्ट लो, जो कि लड़की आती है तो मैटर कोर्ट में भेजते हो और लड़के को पुलिस लेके भी जाती है।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये जो भेदभाव है ना, जहाँ पे एक, एक तरीके से कहते हैं ना लड़का लड़की बराबर है, शोल्डर से शोल्डर मिला के चलते हैं, बट जब लॉस की बात आती है ना तो लड़की यहाँ पे है और लड़का उसके घुटने से भी नीचे है, कहीं स्टैंड ही नहीं करता।
हम्म। वो कहीं स्टैंड ही नहीं करता।
और ये माइंडसेट सब लोगों का बना हुआ है, सरकार की वजह से ही बना हुआ है, तभी तो लड़कियों को इतनी छूट है।
हम्म।
आज एक लड़की सौ नंबर पे फोन करके बोल देना ये लड़का छेड़ रहा है, पुलिस सीधा कॉलर से पकड़ के ले जाएगी और कुछ नहीं होगा।
दूसरी साइड के स्टोरी का कोई लेना देना नहीं।
हाँ, कोई मतलब नहीं है। और लड़के ने जहाँ पे दो दिन लॉकअप में काट लिया, उसकी इमेज तो खराब हो गई।
बिल्कुल।
चाहे नौकरी कर तो नौकरी भी जाएगी, रिश्तेदारों में बदनामी, नेबर्स में बदनामी, वो खुद की नजरों में गिर जाता है।
बिल्कुल। हम्म।
फिर बाद में वो क्राइम करता है तो कहते हैं तो क्रिमिनल निकला। <laughs> क्रिमिनल बनाने वाली सरकार है।
तो मतलब ओवरऑल कुछ भी हो जाए लड़के मरना लड़के को ही है।
लड़के नहीं मरना है और लड़के नहीं मरना है, चाहे वुमेन सेल हो, चाहे पुलिस स्टेशन हो, चाहे कोर्ट हो, आप कहीं भी हाथ पैर मार लो, लड़की की बात ही सुनी जाएगी।
बिल्कुल। तो वुमेन सेल जैसे जिस टाइम आपका केस था तो उस सम उस टाइम पे आपको वुमेन सेल्स के थ्रू आपको क्या अ, क्या कहते हैं फेस करना पड़ा?
मेरा महिला आयोग में कोर्ट में था, ठीक है, वुमेन सेल में नहीं था, महिला आयोग का एक कोर्ट अलग होता है, ठीक है, उसमें था मेरा।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और सेम वहाँ पे जज हैं जो कि शांति से सुनने वाली जज थी, ठीक है, और साथ में अच्छा लॉयर हो तो, तो ज़्यादा अच्छा रहता है आपके।
हम्म। बिल्कुल।
अगर आप टंजू पंजू को ले जाओगे ना साथ में दो सौ पाँच सौ वाले लॉयर को, तो कुछ नहीं होता।
हम्म। बिल्कुल।
उनकी तो शक्ल देख के ही आपका जज कहेगा कि इसको लड़के को सजा कर दो कि ऐसा वकील लेके आया है।
अच्छा। हम्म।
पहले तो ढंग का वकील लेके जाना होता है जिसको अपनी इज्जत बचानी है, क्योंकि अगर चीज़ें फॉल्स निकल आती है ना तो डिफॉर्मेशन का केस करके अपना हर्जाना आप ले सकते हो।
हम्म।
आप आज इधर उधर से अरेंज करके केस कर लो, कल को उसको आप रिकवर कर सकते हो अच्छे से लॉयर्स की हेल्प से।
हम्म। हम्म।
तो आपको केस करने से डरना नहीं चाहिए। कोई भी अगर लड़का ऐसी चीज़ फेस कर रहा है, लड़की धमकी दे रही है ये कर देगी वो कर देगी, तो लड़की से पहले तुम कंप्लेंट उठा लो, क्योंकि वो कहते हैं ना जिसकी टांग ऊपर होती है ना उसका पहला कदम माना जाता है।
ओके। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो वो चीज़ करना ज़रूरी होता है। मेरे साथ हुआ था इसी केस के बाद,
हम्म। अच्छा।
इसी मेरे घर में हुआ था।
अच्छा।
मेरे टॉप फ्लोर में कोई रहता था, तो स्टेयर्स एक ही स्टेयर्स आने जाने की, तो मैं और मेरी मम्मी घर पे नहीं थे, तो मेरे पापा को ना उस लड़की ने मतलब डोर लॉक किया, तो कहती तुम्हारे लड़के को समझाने ना मेरे को रोकता है, मेरे से नंबर मांगता है, मेरा ये फलाना बड़ा कुछ उल्टा बोली।
अच्छा।
मैं कहा ठीक है, हम घर आए मैं और मम्मी, तो पापा ने बताया कि ये लड़की आई थी ऐसा करके बोल रही थी।
हम्म।
मैंने कहा आज तक इससे मैंने हाय करके बात नहीं करी और कभी मैंने इसको आंखों से आंखें मिला के देखा था कि नहीं, वो इतना कुछ बोल गई।
हाँ। हम्म।
मैंने उसी टाइम सौ नंबर पे कॉल किया, पुलिस घर पे आई, मैंने पूरी स्टोरी रिटर्न में लिख के दी, बताया उनको मैंने।
अच्छा। हम्म। हम्म।
लड़की को बुलाया, लड़के ने कहा नहीं जी गलती होगी मेरे से, अब नहीं करूंगी मैं कुछ ऐसा।
<laughs>
इट मीन्स कि अगर आप पहला स्टेप लेते हो तो आप सेफ हो, क्योंकि पहला स्टेप वो लेता है जो ज्यादा परेशान हो रहा है, और लड़कियां यही करती हैं, मिनट से पहले ही फोन मिला देती हैं या कंप्लेंट फाइल कर देती हैं और लड़का वहां पे फंस जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ये चीज
आजकल सिनारियो बहुत चेंज है।
यस,
आजकल अ, लड़कियां अलग अलग एलिगेशंस और वो लग, टाइम भी नहीं लगाती है बिल्कुल लगाने में।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस चीज अ, से रिलेटेड अगर मैं क्वेश्चन करूं आपसे, तो लड़कों के लिए आपकी क्या सलाह रहेगी?
लड़कों के लिए यही तो सलाह दी मैंने कि जहां पे आपको हल्का सा डाउट लगता है ना, पहले तो एविडेंस अपना कलेक्ट करना शुरू कर दो जिसके लिए आपको डाउट हो रहा है, ठीक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
आप ये मत सोचना कि मैं पुलिस में स्टेप लूंगा तो मेरा रिश्ता टूट जाएगा।
हम्म।
रिश्ता तो भाई थोड़े दिन के बाद भी टूटना है, बट उससे पहले तू थाने में टूट जाएगा।
हम्म।
<laughs> साफ सी बात है, ये पुलिस वाले तोड़ देंगे, ठीक है। जहां पे आपको डाउट हो रहा है आप पुलिस में कंप्लेंट करो with evidence if you have.
hmm. hmm.
अगर आप वर्बली उसको प्रूव कर सकते हो, लड़की को झुटला सकते हो, तो आप कंप्लेंट कर दो बस, क्योंकि आपकी वो एक सिंगल कंप्लेंट आपको इवन हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक भी आपको वो सपोर्ट करेगी, क्योंकि आप परेशान हो तो आपने वो स्टेप लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आप देखते रहोगे ना, आप बैठे रहोगे ऐसा करके चल थोड़े दिन देखता हूँ क्या होता है, देखता हूँ क्या होता है, फिर तुम थोड़े दिन लोकअप से देखोगे बाहर क्या हो रहा है, क्योंकि तुम लोकअप में होंगे।
बिल्कुल। सही बात।
तो एडवाइस यही है कि अब चीज़ों का वेट मत करो। लड़कियां मिनट से सेकंड्स के अंदर ही कॉल कर देती हैं, तो तुम्हें तुम्हारे हाथ टूटे थोड़ी ना हुए, तुम फटाफट फोन उठाओ कर लो ना।
हम्म। बिल्कुल।
ये एडवाइस मेरी मेन है। आप टाइम का वेट मत करो, बुरा टाइम आएगा।
हाँ।
आप बुरे टाइम को आने से पहले उसको ठीक करने का शुरू कर दो।
बिल्कुल सही बात है। तो आ, जैसे कि आपका ये साढ़े चार साल केस चला और आपने इस ड्यूरिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया अपने जॉब को लेके, अपने करियर को लेके, फैमिली को लेके, तो इसके बाद जैसे कि आज आप हैप्पी मैरिड लाइफ है आपकी और आपका परिवार भी है, तो जब ये केस ख़त्म हुआ और आपकी शादी की बात स्टार्ट हुई, तो उस टाइम पे आपको कुछ ऐसा फेस करना पड़ा या लोगों ने कुछ ऐसे क्वेश्चंस पुट ऑन किए या कुछ ऐसा हुआ?
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। नहीं। देखो मेरा मेरा ना एक फेस लोगों की नज़रों में जो, जो मुझे जानते हैं, मेरा ऐसा बना हुआ कि मैं ना मुंह तोड़ जवाब देने वालों में से हूँ।
हम्म। बिल्कुल।
मुझे लोगों की सोच से फर्क नहीं पड़ता, मेरे लिए क्या सही है क्या मेरा राइट है, मैं उसके हिसाब से चलता हूँ, ठीक है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
और ऐसे ही चलने की सलाह मैं बाकियों को भी देता हूँ, जिन जिन को मैं कंसल्ट करता हूँ, जिनसे मेरी बात होती है ना, छोटे छोटे बच्चे फ़ोन करते हैं कि भाई मुझे उसने थ्रेटन कर दिया, उसने धमकी दे दी, मेरे को सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं, तो उनको भी मैं ऐसे ही गाइड करता हूँ कि तुम सिर्फ अपने माइंड की सुनो ना भाई, दुनिया का क्या मतलब है।
हम्म। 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 हम्म।
उनको भी यही एडवाइस करता हूँ और सेम मैं भी उसी ट्रैक पे चल रहा हूँ। तो मुझे लोगों की सोच से कोई भी सिंगल मतलब नहीं है।
ओके।
जो मेरा माइंड कहता है मेरे को वही करना है।
बिल्कुल सही बात है। तो अभी आपको अम, ऐसे कभी कॉल्स या मैसेज आते हैं जो आपसे सलाह लेना चाहते हैं इस उसमें?
बहुत सारे आते हैं, फेसबुक पे आते हैं, इंस्टा पे, ट्विटर पे, हर जगह आते हैं मुझे।
हम्म। तो कोई ऐसा केस आया?
फेसबुक पे तो मैंने नंबर ही डाल रखा है मैंने अपना, वहाँ पे मुझे लोग कॉल भी करते हैं।
अच्छा। अच्छा, तो आपको कभी कोई ऐसा केस आया कि जैसे आपको लगा कि आप, आप अपना लेके चल, आपको रिलेट हो गया मैटर कि अच्छा ऐसा मेरे साथ भी तो हुआ था?
यही होता है ना सब कुछ, बट लोगों की बात मीडिया में नहीं जाती।
हाँ, आपका
सिमिलर चीज होती है।
बिल्कुल।
लड़की के पास क्या है, छेड़छाड़ का आरोप लगा दो बस।
हम्म। और कोई ऐसी स्टोरी कभी की जो आ, आपको हिट कर गई हो कि ये बहुत बुरा हो गया?
नहीं अब देखो मैंने तो इतना बुरा देख ही लिया, तो अब वैसा बुरा मुझे मुझे बुरा फील होता ही नहीं अगर आसपास की कोई भी बात हो ना ऐसा, तो मैं उनको बस एक एज अ मतलब एज अ मेंटर मुझे समझ लें या क्या समझ लें, उनको मैं एज अ ब्रदर उनको गाइड जरूर करता हूँ बस, और कुछ नहीं।
हाँ। आपसे ज्यादा बुरा किसका भी हो सकता? हम्म। हम्म। बिल्कुल। तो अभी अ, जैसे कि आपकी शादी हो गई है और अ, मैं उससे थोड़ा सा पर्सनल पूछना चाहूँगा कि आपकी जो शादी हुई तो ये अरेंज मैरिज थी या लव मैरिज थी?
हम्म। हम्म। ये लव मैरिज है।
लव मैरिज है।
हम्म।
तो ये आपका जो लव मैरिज आपका जो रिलेशनशिप है तो वो कैसे स्टार्ट हुआ और ये पहले केस से पहले था या कैसे?
हम्म। इस मेरी एक टेडेक्स की वीडियो जो चंडीगढ़ में टेडेक्स का मैंने इवेंट अटेंड किया था ना एज अ स्पीकर तो वो वीडियो मेरी वायरल हुई थी।
हाँ। हम्म। हम्म।
और जो मेरी वाइफ है ना उनको वो किसी अपने टफ पीरियड से निकल रही थी एक।
ओके।
उनको भी सेम सुसाइडल थॉट्स वगैरह आते थे।
हम्म।
तो उनके किसी फ्रेंड ने मेरी वीडियो उनको सजेस्ट की थी कि ये वीडियो देख इस बंदे ने भी स्टैंड लिया तो तू भी ऐसी चीज़ें अपनी लाइफ में ठीक कर सकती है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उन्होंने मुझे आ, मेरी स्टोरी लगाई मेरे पास नोटिफिकेशन आई तो फिर हमारी हाई हेलो शुरू हुई।
हम्म। अच्छा।
तो फिर हमारी बात अब शादी में आगे रुकी है।
तो अभी शादी को कितना साल हो गया आपके?
2022 में शादी हुई है जून में।
जून में। तो इस प्रोसेस में जैसे आपका जो रिलेशनशिप रहा तो इसमें ज़्यादा सपोर्ट किसका रहा? मतलब कि आपने उनको सपोर्ट किया एज अ कि आपको ऐसे थॉट्स आ रहे हैं या आप ऐसे मेंटल इशू
देखो टायर तो दो बनने पड़ते हैं इकट्ठे और दोनों साथ चलते हैं और साथ चलोगे तो ही एक दूसरे को सपोर्ट होता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अगर मैं किसी को एक को सपोर्ट करता रहूँगा वो मुझे नहीं करेगी तो भी मैं कहूँगा कि यार वैसा वैसा मज़ा नहीं है लाइफ में।
बिल्कुल।
तो साथ में चलना ही पड़ता है और सबसे ज़्यादा सपोर्ट तो मेरे पेरेंट्स का ही है जिन्होंने मेरी इस चीज़ को एक्सेप्ट किया।
हाँ। बिल्कुल। रिलेशनशिप आज के टाइम पे अ, काफ़ी ट्रेजेडी भरे हो गए।
बिल्कुल।
लोगों का क्या कहते हैं आई थिंक माइंड सेटअप बहुत छोटा हो गया और पेशेंस लेवल बहुत ख़त्म हो गया।
हम्म।
तो रिलेशनशिप्स आज के टाइम पे जो जैसे चल रहे हैं उसको लेके आपका क्या सुझाव है?
थोड़ा सीरियस होकर रिलेशनशिप में रहो यही सुझाव है क्योंकि आज के टाइम में कौन कब पासा पलट दे।
हाँ। हम्म।
सपोज़ कि ये दो पर्सन रिलेशनशिप में है ना लड़की और लड़का है।
हम्म। हम्म।
लड़की की बात करूँगा मैं क्योंकि लड़के तो देखो थोड़ा इमोशनली वीक होते ही होते हैं और बहुत सारे केसेस मैं कहता हूँ हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट लड़के लॉयल होंगे टेन परसेंट नहीं होंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। नहीं होंगे।
बट टेन परसेंट लड़कियाँ लॉयल होती है नाइन्टी परसेंट नहीं होती। इनको आगे चल के कोई भी अपॉर्चुनिटी दूसरी दिखती है ना ये पलटी खा जाती है।
हम्म।
ये पचास हज़ार कमा रहा है ना।
ये बड़ी स्टेटमेंट है।
हाँ हाँ ये पचास हज़ार कमा रहा है ना। ये पचास हज़ार कमा रहा है ये डेढ़ लाख वाला है।
हाँ। हाँ।
तो लड़कियाँ पलटी मारती हैं।
हाँ।
Being a tarot card reader मैं कितने लोगों को अटेंड करता हूँ ना, मेरे पास ये चीज़ें आती हैं कि सर ये लड़की मेरे से बात नहीं कर रही छः महीने हो गए, एक साल हो गया।
हम्म। अच्छा। हाँ।
ये ये चीज़ें मैं मैं अटेंड करता हूँ, इसलिए मैं आपको स्टेटमेंट दे रहा हूँ ये।
क्योंकि कमेंट भी बहुत आने वाला है <laughs> लड़कियों के।
यस आने वो मेरे को वो मतलब नहीं है, सच है बात।
हाँ।
जो कमेंट करेंगी अगर वो सही है तो उन टेन परसेंट के अंदर है वो।
हम्म।
और जो फे, फेमिनिस्ट होंगी ना या सूडो फेमिनिस्ट होंगी वो तो फिर अब्यूज करेंगी ही करेंगी <laughs> उनका काम है वो।
हम्म। कि हम ऐसे नहीं हैं।
हाँ ये बात है।
और वो भी लड़का भी बोलेगा मेरी वाली अलग है।
हाँ हाँ।
<laughs> तो जैसे कि मैंने बोला कि आजकल का रिलेशनशिप ऐसा है और लड़कियाँ आप बोल रहे हो कि पलट भी जाती हैं।
हाँ।
बिल्कुल ये बात तो कहीं ना कहीं
लड़के भी पलटते हैं जो मैंने आपको बताया टेन परसेंट लड़के ऐसे होते हैं पलटते हैं।
हाँ ऑफ कोर्स हाँ।
हाँ तो मैंने दोनों तरफ़ बात कर रहा हूँ ना मैं। ये तो नहीं सारे लड़के सही होते सारी लड़कियाँ गलत होती हैं ऐसा तो है ही नहीं।
<laughs>
आपको रेशियो हर चीज़ में मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि मैं अभी तक मैंने आ, मुझे कितना टाइम हो गया? आठ साल हो गए केस को।
हम्म हम्म।
नौ साल होने वाले हैं अगस्त में नौ साल हो जाएँगे।
ओके।
नौ साल का पीरियड इन चीज़ों में रह के देखना कोई छोटा पीरियड नहीं होता।
हम्म। बिल्कुल।
नौ साल का बच्चा खुद साइकिल चलाने लग जाता है आज के टाइम में, ठीक है, उसको अक्कल आ जाती है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इतना पीरियड इन चीज़ों में मैंने देख लिया।
आज के टाइम पे आई थिंक जैसे हमारे टाइम में था, हमारे माँ बाप थे, तो उस टाइम उन लोगों में पेशेंस बहुत था रिलेशनशिप को लेके।
हम्म। वो नहीं था, लड़ बच्चों को ना माँ बाप का डर था पहले, ठीक है, जैसे बहुएं सर नहीं उठाती थी, बच्चे माँ बाप को जवाब नहीं देते थे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आज के टाइम में तो तीन तीन साल के बच्चे बाप को कहेंगे निकल जाए यहाँ से।
हाँ, ये बात भी है।
छोटे छोटे बच्चे कहते हैं ऐसे, क्योंकि उनका ना एक तो मोबाइल ऐसी चीज, मोबाइल मिली हुई है, उनका सर्कल ऐसा है, माँ बाप अलग तरीके से बात कर रहे हैं, बच्चा वो सीख रहा है, फिर वो आगे सर्कुलेट कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो आजकल ना बच्चों का माइंडसेट ही बचपन से ऐसा बन जाता है ना, तो वो बड़ों को समझेंगे क्या।
जैसा कि अ, आपने बोला अभी कि अ, लड़कियां पलट जाती हैं और तो आपको ये लगता है कि social media भी इसमें काफी इन्वॉल्व रहा है?
हम्म। तो भाई वो तो रहेगा ही ना। अगर आपको दिख रहा है कि एक लड़की केस कर रही है, उसको बेनिफिट हो रहे हैं।
हम्म। हाँ।
आजकल जो लड़कियां केस करती है ना, वो इमोशनली वीक होके नहीं करती, वो फ्यूचर प्लानिंग से करती हैं as a business.
हम्म।
Deepika Narayan Bhardwaj का नाम सुना है ना? उन्होंने गुड़गांव की एक ऐसी लड़ तीन चार केस ऐसे पकड़े उन्होंने, जो लड़की ने एक जगह कंप्लेंट करी <clears throat> सेटलमेंट के लिए पैसे ले लिए, फिर उसने दूसरे को सेम लड़की ने छह छह सात सात लोगों से पैसे लिए हैं और चार से पांच करोड़ तो उसने ऐसे इकट्ठा कर लिया, रेप का केस लगा के झूठा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो इसको क्या कहोगे आप?
अच्छा, इन सब चीजों की वजह से मुझे लगता है कि जो लोगों को सही में नीड है ना, उन लोगों को फायदा ही नहीं हो पाता।
सच, वो मरती हैं लड़कियां जिनको एक्चुअल में नीड है, जो सही में हैरेस हो रही है ना, चाहे अपनी मैरिटल लाइफ में हो रही हो या आप रिलेशनशिप में हो रही हो, उनको उनकी सुनवाई नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको भी लोग डाउट की नज़र से देखते हैं फिर कि ज़्यादा ड्रामे कर रही होगी, जबकि उनको एक्चुअल में नीड है। वो कहते हैं ना, एक मछली तालाब को गंदा करती है, तो कुछ मछलियां ना पूरे तालाब को ही गंदा कर रही हैं।
बिल्कुल। अब ये चीजें day by day day by day ये बढ़ती जा रही है और अ, मुझे लगता है ना इससे लोगों का ट्रस्ट इश्यूज बहुत कम होता जा रहा है शादियों से और रिलेशन।
इंक्रीज हो रही है, हाँ इंक्रीज हो रही है। पुराणों में लिखा तो होगा कलयुग चल रहा है, तो लोग देख ही रहे हैं।
कलयुग तो चल रहा है। बिल्कुल। तो जैसे कि डे बाय डे ये सब चीजें इंक्रीज होती जा रही है, तो अ, अब मुझे ऐसा लगता है कि अ, मतलब ये चाहे लड़कों का हो चाहे लड़कियों का हो, इस चीज के लिए आपको मेंटली और इमोशनली काफी स्ट्रांग होना आई थिंक पड़ेगा।
हम्म। हम्म। आपको सिर्फ मेंटली स्ट्रोंग होना पड़ेगा।
हम्म।
इमोशंस तो दिल से जुड़ते हैं।
बिल्कुल।
अगर आप दिल से सोचने लग जाओगे तो आप मरोगे ही ना। ये तो मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको।
बिल्कुल।
ये नहीं है कि बिल्कुल पत्थर दिल हो जाओ, आप विश्वास करो, हर चीज करो, बट अपनी आंखें खुली रखो कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, वो दिखे तो सही।
हम्म। हम्म।
पर्दा पट्टी मत बांध के रखो अपनी आंखों पे, ये तो पट्टी जब खुलेगी ना, फिर वो सीधा काली पट्टी के आगे खुलेगी कोर्ट में, और कुछ नहीं होगा।
बिल्कुल। हाँ, ये बात तो है। तो आ, मेरा एक क्वेश्चन ये भी है लोगों की मेंटल हेल्थ से रिलेटेड कि इतनी ट्रेजेडी हुई और इतना सब कुछ रहा, मेंटल हेल्थ लोगों का बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है।
हम्म।
तो ये आई थिंक जो अगर वो इमोशनली और मतलब मेंटली ज़्यादा स्ट्रांग हैं और अपने आप को बनाएं तो उनका मेंटल हेल्थ भी काफ़ी इम्प्रूव होगा इस चीज़ से।
हम्म। लाइफ में कोई ना कोई एक्टिविटी करनी ज़रूरी है।
हम्म।
कोई भी स्पोर्ट ले लो, चाहे आप जिमिंग ले लो, चाहे क्रिकेट ले लो, बैडमिंटन ले लो, कुछ भी।
हम्म। हम्म।
मुझे, मैं जब था ना फोर्टीन या फिफ्टीन ईयर्स का, तब से मुझे जिम का शौक पड़ गया था।
हम्म।
तो हमारे घर के पास ही पुलिस स्टेशन है, तो वहाँ पर <laughs> जिम खुली रहती थी।
अच्छा।
तो हम स्कूल से ना जब छुट्टी होती थी सीधा जिम भागते थे।
हम्म।
डम्बल उठाना आता नहीं था बट उठाते थे हम, क्योंकि शौक था।
हम्म। हम्म।
तब से ही मेरा जिम रेगुलर चल रहा है और मतलब ऑन ऑफ ऑन ऑफ यही चलता है।
हम्म। हम्म।
और जब मेरा ये केस हुआ ना, तब मैंने रेगुलर जिम की थी, क्योंकि गुस्सा है मेरे अंदर, ऐसी बात है नहीं है, बट गुस्सा आपको निकालना कहाँ पे, जहाँ पे आपका खुद का बेनिफिट हो, तो वो जिम पे निकलता था।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
हैवी वेट मार लो, ये कर लो, वो कर लो, आपका माइंड भी शांत हो जाएगा।
गलत जगह ना जाके गुस्सा उसको दूसरी जगह डाइवर्ट किया, जो आई थिंक काफी हेल्प किया आपको पॉजिटिव एटीट्यूड में।
हाँ, यस यस, हाँ यस, बिल्कुल किया है। मेरा माइंडसेट तभी थोड़ा सा और ज़्यादा स्ट्रांग हुआ उस वजह से।
हम्म।
तो कोई ना कोई एक्टिविटी आपको लाइफ में करने की ज़रूरत है। जब आपको गुस्सा आए, एंगर इश्यूज आपको लग रहे हो, जाओ अपना वो खेलो ना, स्विमिंग कर लो आप जाके, जिम चले जाओ, क्रिकेट खेल लो, कुछ भी कर लो।
आई थिंक यही अ, अ, ये जो केस रहा और आपका जो पर्सनालिटी डेवलप हुआ इसमें इसने काफ़ी हेल्प करी, काफ़ी आपके थॉट्स को लेके।
केस ने हाँ कह सकते हो, क्योंकि लोगों की मेंटेलिटी पता चली ना कि अपनों की एक्चुअल अपनों का फेस क्या है और अपने आस पड़ोस का फेस क्या है, ये लोगों को पता चला ना मुझे कि लोगों की सोच कहाँ से कहाँ तक गिर सकती है, वो पता चला।
हाँ। हम्म। बिल्कुल। तो अभी अ, जैसे केस के बाद अ, आपकी जो लाइफ है वो कितनी स्मूथ है, और या फिर उस चीज़ से लेके अभी आपकी लाइफ में अभी क्या इम्पैक्ट पड़ता है उस चीज़ से?
हम्म। मैं कोई इम्पैक्ट ना मैंने पहले पढ़ने दी है, ना वो पढ़ता है, ना मैं आगे पढ़ने दूंगा अगर कभी दोबारा फ्यूचर में टॉपिक उठा तो।
हाँ। हम्म। ओके।
ठीक है, लाइफ मेरी स्मूथ है काफ़ी ज़्यादा, I am happy with my life.
हाँ।
तो ऐसा कुछ भी नेगेटिविटी नहीं है जो मुझे फेस करनी पड़ती हो, क्योंकि मैं हर चीज़ के लिए पहले से रेडी रहता हूँ, एज I said before.
बिल्कुल।
और यही मैं सबको बोलता हूँ कि आप हर चीज़ के लिए रेडी रहो। गलत और सही दो चीज़ें आपके साथ होंगी होंगी, सही होंगी तो आपके लिए अच्छा है, अगर गलत होगी ना तो गलत में से भी दो चीज़ें निकालो कि कैसे उसको ठीक करना है,
हाँ। ये आई थिंक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
वही इंपॉर्टेंट है। गलत को सही करना इतना ईजी नहीं होता, टफ होता है, बट रास्ता तो कोई ना कोई होता है, तो वो रास्ता आपको ढूंढना ही पड़ेगा नहीं हो।
बिल्कुल। और अ, मुझे लगता है कि अ, जैसे ये ऐसे केसेस अगर किसी के साथ होते हैं तो आपको सही चीज़ें चुनने के लिए रीथिंक करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। ज़्यादातर लोग मेरे पास आते हैं कि कोई बढ़िया सा लॉयर सजेस्ट करो जो पॉकेट फ्रेंडली भी रहे और वो लॉयल्टी के साथ काम भी करे।
हम्म। हम्म।
तो आई हैव फ्यू लिंक्स जो मैं फिर आगे रेफर करता हूँ, वो भी बजट के हिसाब से हैं।
ओके।
अगर कोई ज़्यादा अमाउंट लेता है, ठीक है, फिर अगर कोई कम लेता है, बट वो सारे मेरे ट्रस्ट वाले हैं कि वो मेरे नाम से लोगों की हेल्प कर सकते हैं, तो फिर मैं ऐसे लोगों को सजेस्ट भी करता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा एक क्वेश्चन ये भी है कि जैसे कि आपके स्टार्टिंग केस में आपके साथ में गवर्नमेंट लॉयर था, तो उसका क्या <laughs> स्टोरी बैक साइड रही है?
हम्म। <laughs> अरे उसकी क्या स्टोरी देखो गवर्नमेंट लॉयर का क्या हिसाब होता है ना पे अगर देखी जाए उनको पर हियरिंग गवर्नमेंट की तरफ से उनको 500 या हज़ार रुपये मिलते हैं।
हम्म। अच्छा।
ठीक है? और गवर्नमेंट लॉयर की एक टांग होती है एक कोर्ट में दूसरी दूसरे में तीसरी टांग तीसरे कोर्ट में होती है ठीक है?
सही बात।
ऐसे उनके पास केसेस होते हैं।
हम्म।
तो जब आप एक केस को रीड ही नहीं करोगे और आपका माइंड दो दो केसेस तीन तीन केसेस में रहेगा तो आप क्या ही उसमें कर लोगे?
बिल्कुल। फोकस नहीं है एक चीज पे।
फोकस ही नहीं रहेगा। और मेरा लॉयर तो चप्पल पहन के आता था कोर्ट में।
<laughs>
<laughs> आप ये लगा लो ठीक है? तो मैंने फ़र्स्ट टाइम जब लॉयर मेरे पास ठीक है मेरे पास इनकम का सोर्स नहीं था तो मैंने रिक्वेस्ट करी कोर्ट से कि मुझे लॉयर चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो लॉयर मिला भी बट मैंने जब उसको देखा मैंने कहा था कि ऐसा लॉयर भी नहीं चाहिए मुझे ठीक है?
हम्म। हाँ सही बात है।
उसके बाद फिर भी मेरी पॉकेट अलाउ नहीं करती थी मैं उसको थाउज़ेंड रुपीज़ ना पर हियरिंग देता था अलग से कि बंदा के पास पैसे जाएँगे तो कुछ मेरे फेवर में करेगा।
अच्छा। बिल्कुल।
एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है कि क्रॉस क्वेश्चनिंग की और वो होती है अदर पार्टी से।
हम्म। बिल्कुल।
इस केस में मैं अदर पार्टी था मेरे अगेंस्ट में चीज़ थी और मेन पार्टी दूसरी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब लड़की कोर्ट में आई ना तो मैंने उसको बोला सर को मैंने कहा सर लड़की आई है क्रॉस ऐसे कर लेना कि वो अपना झूठ खुद ही अपने मुँह से बोलते तो मुझे कहता भाई केस तेरे अगेंस्ट जा रहा है लड़की से माफ़ी मांग ले।
हम्म। अच्छा। हम्म। <laughs>
अगर कुछ पेनल्टी वगैरह लगेगी ना तो मैं गुजारिश करूँगा कि कम लगे।
हम्म। अच्छा।
मैंने उसको हंसा मैंने कहा जब गलती की ना तो सॉरी किस बात की मांगू?
सही बात है।
अब ये बताओ ना। मैं कहा मैं कोई माफ़ी नहीं मांग रहा।
हम्म।
उसकी ये स्टेटमेंट थी अगले दिन ही मैंने लॉयर चेंज कर दिया।
अच्छा।
और जब लॉयर दूसरे मेरे हुए जो कि अमीश अग्रवाल सर थे ठीक है और आज भी मतलब एज अ ब्रदर ही ट्रीट करते हैं मेरे साथ मेरे साथ ठीक है।
हम्म। बिल्कुल।
उन जब उनके पास केस गया तो दो से तीन डेटों में केस ही खत्म हो गया। और कहाँ गवर्नमेंट लॉयर ने बारह डेटें निकलवा दी।
तो उसमें लड़की के साथ कोई क्रॉस क्वेश्चन नहीं हुआ उस
उसने किया ही नहीं ना। और ये हाई कोर्ट में जब हमने एप्लीकेशन डाली ना तो हाई कोर्ट की स्टेटमेंट ये ये थी कि सरकारी लॉयर ने ये क्या बकवास चीजें पूछी हैं जिसका कोई मतलब ही नहीं है।
हम्म।
आप कहाँ से आ रहे थे जी, इन्होंने क्या कहा, कितने बजे का वाक्य था, ये जो छोटा बच्चा भी पूछ लेगा, अच्छा अंकल क्या बात हुई थी, कब हुई थी, ये तो बच्चा भी पूछ लेता है। ये लॉयर ने पूछा था गवर्नमेंट ने, और ये हाई कोर्ट की स्टेटमेंट है जो हाई कोर्ट ने रिटर्न में दी थी।
और अगर मैं पूछूं, अगर आप थोड़ा सा कि वो जो लेडी रही है जिन्हों जिनकी वजह से ये सब बवाल हुआ, हाँ, तो वो कहाँ कैसे उनका अभी वो हियरिंग में भी नहीं आई, फिर लास्ट हियरिंग में आई?
शोबी जॉब jasleen kaur. हम्म। हाँ, जब भी वो कोर्ट की डेट होती थी उनके फादर साहब कहते थे कि हायर स्टडीज के लिए कनाडा में है, कनाडा में है, और अभी हम अफोर्ड नहीं कर सकते आने जाने की टिकट्स क्योंकि कॉस्टली आती हैं, एटी या वन सिक्सटी के आसपास की टिकट्स आती हैं आने जाने की।
अच्छा। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो अभी स्टडी में है, स्टडी में है, स्टडी में, ऐसे बोल बोल के बोल बोल के टाइम ही निकल गया,
चार साल साढ़े चार साल खींच गए।
चार साल निकल गए।
तो उसके बाद अब सारे लोग कहाँ पे हैं अभी, मतलब ऐसा कुछ आपको पता हो?
ना मैं उनको पहले जानता था, ना मैं उनको अब जानता हूँ, और ना मैं फ्यूचर में जानना चाहूंगा।
हम्म।
<laughs> सिंपल सी बात है।
ऐसे लोगों से दूरी रहा जाए ज्यादा बेहतर।
नहीं, एक्चुअल में अगर आप ऐसे लोगों को टच में आने की कोशिश करोगे ना, तो कल को दूसरा केस खड़ा हो जाएगा कि हमें भाई सब कुछ खत्म होने को धमकाने आ गया।
हम्म। सही बात है।
तो वो दरवाजे क्यों खोलना जहाँ पे आफत खड़ी हो।
सही बात है, जितना बच के रहो।
तो हाँ, वहां पे तो मैं और कुंडियां लगा दूंगा <laughs> दरवाजे के अंदर कि भाई इसको लो के रखो प्रॉपर।
बिल्कुल। आ, इसके बाद आ, आ, जैसे जिस दिन आपका केस खत्म हुआ, मैं उस दिन का सिनेरियो जानना चाहता हूँ आपसे।
हम्म। देखो, मैं वैसे तो इमोशनली स्ट्रांग हूँ, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं है, मेरे घर वाले भी कहते हैं।
हम्म।
बट जब अ, मेरी स्टेटमेंट नहीं हुई थी तो जज ने बोला था कि हो गया।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा नहीं, मुझे स्टेटमेंट अपनी देनी है कि मैं एक्चुअल में वहाँ पे हुआ क्या था।
अच्छा।
फिर मैंने अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाई एंड उसी मोमेंट में ना तुरंत ही जज ने बोला कि you are free to go now, आपका केस ओवर,
ओके।
केस खत्म, ठीक है। तो लॉयर को समझ नहीं आई बात, मुझे भी नहीं आई। हमने एक दूसरे को फेस करा ऐसे करके, मैं था लेफ्ट साइड में, राइट साइड में, लॉयर था मेरे लेफ्ट साइड में, तो हमने एक दूसरे को देखा, तो उसने रिकन्फर्म किया, तो फिर मैम ने स्माइल के साथ बोला यस केस खत्म आपका, आप फ्री हो।
हम्म। हाँ।
तो मैं फिर बाहर आके सबसे पहले मैंने कॉल किया, एक शिखा मैम है, शिखा कॉल, जो मेरी लाइफ के ऊपर बुक लिख रहे थे।
हम्म हम्म। अच्छा।
पहले मैंने उनको फ़ोन किया मैंने कि मैंने कहा मैम मैं गुड न्यूज़ देनी है, मेरा केस खत्म।
हैप्पी एंडिंग हो रहा है आज।
हाँ, मैं कहा केस खत्म हो गया, तब मेरा थोड़ा इमोशनल में हो गया था।
हम्म।
उसके बाद मम्मी को नहीं बताया मैंने, मैं घर पे आया तो मैंने इस यहीं पे इसी डोर में खड़ा होकर मैंने मम्मी को बोला, मैंने हाथ ऐसे फैलाए, मैंने कहा गले लग जाओ, केस खत्म।
हम्म।
फिर मैं मम्मी पापा बंगला साहब गुरुद्वारे गए थे मत्था टेकने, क्योंकि चार साल साढ़े चार साल का वेट करना कोई छोटा पीरियड नहीं होता ना, ये बड़ा ही होता है।
बिल्कुल, और मुझे लगता है कि आ, लोग जो कोर्ट कचहरी से इतना दूर भागते हैं वो आई थिंक टाइम बाउंडेशन ही है, क्योंकि टाइम मतलब इतना ज्यादा लगने लग जाता है केसेस में।
हम्म। देखो थाउजेंड्स ऑफ केस पेंडिंग चल रहे हैं, और केसेस को अगर आप चार चार तीन तीन महीने के बाद की डेट भी देते हो ना, तो उसमें तो सालों साल निकलनी ही है।
बिल्कुल।
फास्ट ट्रैक में जब एक एक महीने बाद डेट आती है, तो स्लो ट्रैक में तो चार चार छः छः महीने लग जाते हैं।
हम्म। और आई थिंक जो ऑपोजिशन साइड था उन्होंने भी काफी इसको लंबा खींचा।
उन्होंने भी खींचा, प्लस जैसे कोई आईओ था उनकी ट्रांसफ़र हो गई थी, तो वो भी नहीं आ पाया पेशी में, तो उस वजह से भी चीज़ें डिले हुई हैं।
हम्म। हम्म।
बट मेन तो लॉयर मैटर करता है ना।
बिल्कुल।
लॉयर्स के पास ऐसी ऐसी धाराएं होती हैं जिसके अंडर वो एप्लीकेशन लगा सकते हैं, इसको समझदारी बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर आप समझदारी और नॉलेज बोलते हैं, नॉलेज तो हर किसी को होती है तभी वो लॉयर बनता है।
इसको नॉलेज भी बोलते हैं कि नॉलेज होनी चाहिए। बिल्कुल। आप अभी एक स्टोरी बता रहे थे मुझे, आपका मीडिया का एक्सपीरियंस।
हाँ, मतलब मैं ना पंजाबी चैनल था वो, तो पटियाला या लुधियाना के आसपास कुछ एरिया था वो, एग्जैक्ट अभी मुझे ध्यान नहीं है, तो काफ़ी साल पहले गया था मैं।
अच्छा।
तो मुझे ना एक सरदार जी हैं वहाँ पे, उन्हीं का चैनल है वो, तो उन्होंने कॉल किया था।
हम्म।
तो मैं चला गया तो उन्होंने स्पॉन्सर करी टिकट्स वगैरह सारी, गाड़ी वाड़ी भेजी उन्होंने।
हम्म।
अच्छी हॉस्पिटैलिटी उनकी अच्छी थी। तो वहाँ के जो एंकर थे ना, या स्मार्ट थी, गुड लुकिंग थी काफ़ी। अब उस चीज़ का उनके अंदर एटीट्यूड था या भाई वो मेन एंकर है वहाँ के, ये एटीट्यूड था, मुझे वहाँ भगवान जाने। तो मुझे कहते, अभी इंटरव्यू शुरू भी नहीं हुआ था, कैमरे वैमरे सेटिंग हो रहा था, कहते कहाँ से हो आप?
हम्म।
मैं कहा मैं Delhi से।
हम्म।
कहती वहाँ तो कूड़ा सारा। मैंने कहा तो मैम कूड़े से आपने बुलाया मुझे फिर, अगर मैं कहा कूड़े से आपने बुलाया मुझे यहाँ पे, फिर आपने बुलाया ही क्यों यहाँ पे?
मीडिया। मतलब टीआरपी भी चाहिए।
हाँ तो फिर वो सरदार जी थे ना, तो उन्होंने बात थोड़ी सी संभाली, उनको चुप वुप कराया, क्योंकि मैं तो आंसर कर देता हूँ, मैं तो क्लियर मुँह मुँह फटी हूँ भाई, हम तो देखो आपसे बात Delhi का मुँह फटी है हम तो।
हम्म। अच्छा। हम्म। <laughs>
तो ना फिर उसको समझाया, फिर हमें दूसरे रूम में लेके गए, साउंड प्रूफ रूम में, फिर वहाँ पे हमारा इंटरव्यू वगैरह हुआ जो उन्होंने लिया।
हम्म। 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 अच्छा।
फिर मैं उसी टाइम मैंने कहा मुझे वापस भेजो, मेरे को अभी कभी निकलना है, मुझे रुकना ही नहीं यहाँ पे।
मीडिया चाहिए। आई थिंक मीडिया Chandigarh.
हाँ चंडीगढ़ की बात है ये, चंडीगढ़ की बात है।
मीडिया क्या कहते हैं, मुझे लगता है ना कि अब मीडिया तो हर चीज को बढ़ा चढ़ा के और उसकी तो बात ही ना करे तो ज्यादा बढ़िया रहता है।
भाई तुम अपनी मेहनत की कमाई खा रहे हो, हम अपनी मेहनत की खा रहे हैं, हम तुम्हारे बाप के नहीं खा रहे, <laughs> तुम हमारे बाप के नहीं खा रहे, तो ना हम तुम्हारी सुनेंगे फालतू, ना हम तुम्हें फालतू सुनाएंगे, तुम्हारे तो सुनेंगे नहीं।
सही बात है। सही बात। बिल्कुल।
<laughs> ये वाला हिसाब है।
अच्छा, जैसे कि आपका केस ये इतना टाइम चला, तो कोई एक ऐसा टाइम आपको लगा कि जिस टाइम आपको लगा हो कि ये बड़ा चैलेंजिंग फेज है, या फिर अगर ऐसा कोई एक्सपीरियंस आपका रहा बीच में जो आपको बहुत चैलेंजिंग लगा कि इस केस में ये ये मूवमेंट जो है ना बहुत चैलेंजिंग है।
ना हाँ एक चीज़ हो गई थी, मैंने ना फेसबुक पे कुछ डाल दिया था कोर्ट के कोर्ट के लिए कि काश मैं मेल होता तो प्रेग्नेंट ना होता, ऐसा करके मैंने लिख दिया था, क्योंकि मेरी जज जो थे ना वो फीमेल थी और प्रेगनेंसी के टाइम पे उन्होंने छुट्टी ली थी काफ़ी, तो उस चक्कर में थोड़ा सा डिस्टेंस गैप आ गया था कोर्ट के लिए, डेट के लिए, तो मैंने ये चीज़ लिख दिया था।
अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म,
और ये जसलीन <laughs> जसलीन की फैमिली ने, जसलीन ने ना स्क्रीनशॉट ले लिए, अब वो प्रिंट आउट निकाल के कोर्ट में ले आए।
अच्छा।
<laughs> कहते मैडम देखना है क्या क्या लिखता रहता है, फेसबुक पे पोस्ट करता रहता है। तो मैम कहती ये क्या है?
हम्म।
मैं कहा सॉरी सॉरी मैम। तो उसने ना ऐसे करके साइड में कहती इसको फाइल में लगा देना, तो मैम ने वो फाइल में लगवा दिया था।
अच्छा। हम्म।
भाई मैंने तो थोड़ा सा उस वे में लिखा था कि थोड़ी सी हंसी वाले वे में लिखा था, बट कोर्ट का इंसल्ट करने का, का हक मुझे तो है नहीं।
बिल्कुल।
अब वो लड़की ने पेश ऐसे करा ना कि हाँ भाई कोर्ट की इंसल्ट ही कर रहा है।
कि मतलब आपकी इंसल्ट कर रहे हैं कि आप प्रेग्नेंट हो तो आपको दिखाया जा रहा है कि ये आपके बारे में बोला गया है।
हाँ क्योंकि मैंने लिखा था कि अगर मैं मेल होता तो प्रेग्नेंट ना होता और ज्यादा टाइम ना लगता <laughs> कोर्ट में।
सही बात है, सही बात है। तो अ, अभी जैसे कि आपका ये एक्सपीरियंस रहा है इतना, तो आप इसको लेके, अपने एक्सपीरियंस को लेके कैसे अपनी लाइफ को आगे बढ़ाने का
हम्म। देखो अभी तक का जो पीरियड निकला है ना, वो मैंने मिक्स तरीके से निकाला है।
हम्म।
मैंने मजे मस्ती करके भी निकाला है, थोड़ा सीरियस होकर भी निकाला है, थोड़ा हल्का माइनर माइनर इमोशनल होकर भी निकाला है, क्योंकि ये मेरा नेचर ही ऐसा है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ठीक है, हम हंसते खेलते बड़े हुए हैं, सीरियस चीज़ को सीरियसली लेना है, मजाक को मजाक पे लेना है।
बिल्कुल।
मजाक को कभी हम कलेश में कन्वर्ट नहीं करते और कलेश करते करते कभी मजाक नहीं करते। <laughs> तो वैसी मेरा नेचर है, लाइफ है, तो ये ऐसे ही आगे कंटिन्यू रहेगी टिल डेथ।
ऐसे हंसते खेलते जिंदगी, हंसते खेलते जिंदगी निकल जाए।
यस, ऐसी रहेगी। हाँ बिल्कुल ऐसी ही रहेगी, अपना नेचर ही ऐसा है।
<laughs>
ना दिमाग पे कुछ हावी होने दो, ना किसी के ऊपर प्रेशर बनाओ, वही अपना नेचर।
बिल्कुल। बिल्कुल। एक कोई आखिरी मैसेज आपका हमारी ऑडियंस को, हमारे यूथ को, लड़कों को।
यही है कि अपने साथ बुरा होने से बुरा होने का वेट मत करो।
हम्म।
अगर आपको लगता है ना कि आपकी लाइफ में कुछ बुरा हो सकता है, आपको इंट्यूशंस हो जाती हैं।
हम्म।
अगर रिलेशनशिप खराब होता है ना, चाहे मैरिटल हो चाहे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का हो, तो इंट्यूशंस हो जाती हैं ऑटोमेटिकली।
हम्म।
उस इंट्यूशन को इग्नोर मत करो, नहीं तो आपको मोटा हर्जाना भरना पड़ सकता है और अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट गवाओगे, ये बात तय है। तो वो चीज़ का वेट मत करो, पहले एक्शन ले लो।
बिल्कुल। थैंक यू सो मच, आपके साथ बात करके बहुत सारी चीज़ें आज सीखने को मिली और मैं ये भी सोचता हूँ कि आगे हमारी ऑडियंस को भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ आगे।
उम्मीद है अगर किसी को कुछ बुरा लगा हो तो उसके लिए I am so sorry, मैंने किसी को पॉइंट आउट नहीं किया, बट मैंने जो आज तक फेस किया बस मैंने अपने वर्ड्स में वही सामने रखा है।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इतना टाइम दिया और अपने बिजी शेड्यूल से।
Thank you so much.
आई होप कि आपकी लाइफ ऐसे खिलते और हंसते हुए निकले, ऐसे पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ में, और हमें भी ऐसा पॉजिटिव एटीट्यूड बहुत इंस्पायर करता है।
सबकी निकले, मैं तो ये प्रे करता हूँ। <laughs>
तो thank you so much.
Thank you so much, thank you so much.
Thank you.